Hello students, welcome again to my channel. बेटा जी, क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए मैं R D SHARMA की एम सी क्यू वाली जो बुक है उसका सॉल्यूशन करवा रही हूँ। और आजकल हमारा चैप्टर वन Real Numbers का सॉल्यूशन चल रहा है। थ्री वीडियोस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, जिनमें मैं क्वेश्चन नंबर वन टू सिक्सटी फाइव सॉल्व कर चुकी हूँ। आप देख सकते हैं कि ये आपके केस स्टडी क्वेश्चन है, जिसमें क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर एंड सिक्सटी फाइव मैंने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में सॉल्व करवा दिया था। तो आज हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स से आगे स्टार्ट करेंगे, जिसमें दो केस स्टडी हैं और कुछ हमारे असर्शन रीजन के क्वेश्चंस हैं। अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आप वहां जाकर इन सभी प्रीवियस वीडियोस को देखकर इन एमसीक्यूज़ को सॉल्व कर सकते हैं। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स से स्टार्ट करते हैं। अगर कोई टॉपिक आपके सिलेबस में नहीं है तो वो मैंने मेंशन कर दिया, तो उनको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप छोड़ सकते हो, लेकिन अगर इन जनरल आपको कोई कंपटीशन के लिए प्रिपेयर करना है तो आपको सभी एमसीक्यूज़ सॉल्व करने हैं। ठीक है, थोड़ा और एनलार्ज कर लेते हैं और अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स क्या कहता है ये क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स में। Jay, Jameel and Johnny decided to play a game of climbing hundred stairs. Jay climbs five stairs and get down two stairs in one turn. देखो हंड्रेड स्टेयर्स हैं, मान लो ये आपकी स्टेयर्स हैं, ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात? बल्कि इसको ना एक न्यूमेरिकल वैल्यू से मैं आपको समझाती हूँ कि ये आपकी स्टेयर्स हैं भाई, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है, सिक्स्थ है, सेवन्थ है, और ऐसे करते करते आपकी हंड्रेड स्टेयर्स हैं। तो जय क्या करता है कि फाइव स्टेयर्स पर वो चढ़ता है, यानी वन टू थ्री फोर फाइव, और तुरंत टू स्टेयर्स डाउन आ जाता है, फिर वहाँ से यहाँ और यहाँ वापिस, यानी वो एक्चुअल में स्टेयर नंबर थ्री पर आ जाता है। Jameel goes up to up by seven stairs and come down by two stairs. वो सात आ, सीढ़ियों तक चलता है और दो पीछे आ जाता है, तो वो फाइव पर है। Then then Johnny goes ten stairs up and three stairs down each time. और जॉनी क्या करता है, अगर मैं अलग से कलर लूँ, will it be able to see है, देखो हाँ दिख रहा है, टेन स्टेयर्स पर जाता है और तीन स्टेयर डाउन आता है, तो तीन स्टेयर डाउन आता है तो वो सेवन पर है। जो मैंने सर्कल किए हैं ये तीनों की एक्चुअल पोजीशंस हैं भाई, पहले वो ऊपर जा रहे हैं फिर कुछ स्टेयर्स नीचे आ रहे हैं। Each one of them stops when less numbers of stairs are left than the number of stairs for his फॉरवर्ड मूवमेंट। इस बात का क्या मतलब है कि जय को जैसे पांच स्टेयर्स चढ़नी है तो ये हंड्रेड स्टेयर है, ये नाइन्टी नाइन है, नाइन्टी एट है, नाइन्टी सेवन है, नाइन्टी सिक्स है। अब जय मान लो यहाँ आ गया और अब उसको जाना था पहले पाँच, देखो रूल यही है कि पांच स्टेयर चढ़ेगा फिर दो उतरेगा। अब इसके पास पांच स्टेयर जाने के लिए नहीं है तो वो यहाँ पर रुक जाएगा, आगे नहीं जाएगा। इसी तरह से सब इसी तरह करेंगे। जमील को अगर सात स्टेयर नहीं मिल रही है तो वो आगे नहीं जाएगा, और जॉनी को दस स्टेयर नहीं मिल रही है तो वो आगे नहीं जाएगा। अगर हमें ये बात समझ आ जाती है तो हमारे क्वेश्चन में कोई ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम हमें नहीं आएगी। ठीक है, थोड़ा ध्यान से समझना है, एक दो इसमें स्टेटमेंट आंसर भी हो सकता है कि आपके रॉन्ग हो। ध्यान देंगे, who climbs the maximum number of stairs, तो सबसे ज़्यादा स्टेयर्स कौन चढ़ता है इनमें से, तीनों में से, या कोई दो का पेयर है। थोड़ा सा हमें स्टेटमेंट को थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं। तो समझो अब इस चीज़ को कि सबसे ज़्यादा सीढ़ियाँ किसने चढ़ी। तो एक्चुअल में हो क्या रहा है कि जो जय है वो एक्चुअल में एक बार में केवल तीन सीढ़ियाँ चढ़ रहा है। ठीक है, इसको तो थोड़ा छोटा करना ही पड़ेगा, नहीं तो हमारा स्पेस कम हो जाएगा। I hope आपको दिखाई दे रहा है। जय चढ़ रहा है थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन के अकॉर्डिंग। दूसरा बच्चा है अपना जमील, बच्चा है या बड़ा है ये हमें नहीं पता। तो जमील ने क्या किया था कि सात पर चढ़ा और दो पर वापस आया, तो five ten fifteen twenty and so on. और तीसरा है अपना जॉनी, जॉनी जॉनी यस पापा वाला जॉनी, तो वो दस चढ़ता और तीन उतरता है, तो सात चौदह इक्कीस एंड सो ऑन, इस तरह चढ़ रहा है। अब ये आपकी स्टेयर्स हैं भैया, one two three four five six, और अगर मैं यहाँ थोड़ा पार्टीशन कर लूँ तो hundred ninety nine ninety eight ninety seven and so on. अगर हम जय को काउंट करते हैं तीन तीन के पेयर में तो वो थर्ड पे जाएगा, फिर सिक्स्थ पे जाएगा, नाइन्थ पे जाएगा। अब मेरी बात सुनो ध्यान से, वो तीन सीढ़ियाँ नहीं चढ़ रहा, वो एक्चुअल में पाँच पाँच स्टेयर्स चढ़ रहा है, और पांच स्टेयर्स चढ़ते हुए जब वो दो दो वापस आ रहा है तो वो तीन तीन पे जा रहा है, तो तीन का मल्टीपल यहाँ हो गया नाइन्टी नाइन, और उससे पहले तीन का मल्टीपल हो गया नाइन्टी सिक्स, तो नाइन्टी सिक्स तक तो वो जाएगा। अब 96 तक जाने के बाद, बात को सुन लो, तीन के मल्टीपल्स लेते चले गए तो आपको लगेगा कि वो 99 तक गया है, लेकिन वो 99 तक नहीं गया, 96 तक गया। 96 से पहले मान लो वो तिरानवे नंबर की सीढ़ी पे चढ़ा। हम यहाँ काउंटिंग लिख लेते हैं, आ, देखो hundred नाइन्टी नाइन, नाइन्टी एट, ये थोड़ा अपना जनरल उसका क्वेश्चन है, ninety six, ninety five, ninety four, ninety three, वो नाइन्टी थ्री पे गया, उसके बाद वो पांच सीढ़ियाँ चढ़ा, एक दो तीन चार पाँच, और दो सीढ़ियाँ वापस आके नाइन्टी सिक्स पे आके रुक गया। क्लियर है? अब उसको चाहिए पांच सीढ़ियाँ, तो पांच सीढ़ियाँ उसके पास नहीं है, तो जय जो है वो नाइन्टी सिक्स नंबर की सीढ़ी पर रुक जाएगा। बात समझ में आ गई? पक्का? आगे बढ़ूं। अब देखते हैं जमील को। अब जमील क्या कर रहा है, सात सात सीढ़ियां चढ़ रहा है, तो वो सात के मल्टीपल्स पे रहेगा। ठीक है, लॉजिक को पकड़ना है, लॉजिक पकड़ लिया तो इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। वो सात सात के मल्टीपल्स में चढ़ रहा है। मुझे एक ना नया पेज यहाँ पर ऐड कर लेना चाहिए, मुझे ऐसा लग रहा है। तो एक पेज हमने ये ले लिया है। अब देखो भाई, hundred, ninety nine, ninety eight, ninety seven, ninety six, ninety five, ninety four, ninety three, ninety two, ninety one, और यहाँ से मैं ले लेती हूँ अपना one two three four five six, तो वो सेवन, सेवन पे जाके वापस फाइव पे आ रहा है, तो फाइव के मल्टीपल्स पे चल रहा है। ठीक है, प्रीवियस पेज अगर हम देखते हैं तो वो फाइव के मल्टीपल्स पे चल रहा है। लेकिन फाइव के मल्टीपल्स की बात करूँ तो पिचानवे, नाइन्टी फाइव और नाइन्टी फाइव से पहले वो नब्बे नंबर की सीढ़ी पर है। अब उसका प्रोसेस है कि वो सात सीढ़ियाँ चढ़ेगा तो वो नाइन्टी सेवन पे जाएगा। सुन रहे हो, सात स्टेयर्स चढ़ के दो स्टेयर्स वापस आ रहा है, तो वो नाइन्टी सेवन पे जाएगा और दो वापस करके नाइन्टी फाइव पे आ गया। अब उसे चाहिए सात सीढ़ियाँ जो कि उसके लिए नहीं बच रही हैं, तो उसे नाइन्टी फाइव पर ही रेस्ट करना पड़ेगा। यही हमने पढ़ा था कि जितनी सीढ़ियाँ उसने चढ़नी थी अगर वो उसको नहीं मिलती हैं तो वो बच्चा वहीं पर स्टॉप कर जाएगा, तो ये स्टॉप कर जाएगा नाइन्टी फाइव पर। अब जॉनी की बात अगर हम करते हैं तो वही वो सेवन के मल्टीपल्स में अपना चल रहा है। तो आप सेवन के मल्टीपल्स में देखो, मैं यहीं से दिखाती हूँ, सेवन पे जाएगा, फिर फोर्टीन पे जाएगा, फिर वो ट्वेंटी वन पे जाएगा, ऐसे चलते चलते अगर हम देखते हैं तो वो नाइन्टी एट तक जाएगा। लेकिन वो नाइन्टी एट तक कब जाएगा? ठीक है, सेवन का मल्टीपल इससे नीचे लेके आओ, नाइन्टी एट से नीचे आ जाओ नाइन्टी वन पर। भाई सेवन के मल्टीपल्स की बात कर रहे हैं तो नाइन्टी एट से पहले जो मल्टीपल है वो नाइन्टी वन आएगा। अब वो नाइन्टी वन तक तो पहुंच जाएगा, लेकिन नाइन्टी वन तक पहुंचने के बाद उसे ऊपर जाने के लिए दस सीढ़ियां चाहिए, टेन स्टेयर्स, जो उसे नहीं मिलेंगी, वो हंड्रेड वन पे मिलेंगी, तो उसे नाइन्टी वन पे ही रेस्ट करना पड़ेगा, वो नाइन्टी एट तक नहीं पहुंच पाएगा, तो वो स्टे करेगा नाइन्टी वन पर। ये तीनों की कंडीशन आ गई। अब आप अपने क्वेश्चंस के आंसर देखें कि who climbs the maximum number of stairs, तो नाइन्टी सिक्स सीढ़ियाँ जय चढ़ेगा, तो ए आंसर आएगा। आपकी बुक में इसका आंसर रॉन्ग है। How many times can they meet in between on the same stairs, तीनों के तीनों कहाँ मिल सकते हैं? तो थ्री का मल्टीपल, फाइव का और सेवन का, इनका एच सी एफ ले लो, एच सी एफ नहीं सॉरी एल सी एम ले लो। इन तीनों का जब आप एल सी एम लोगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन सेवन जा one hundred five, hundred fifth stair पे उन्हें मिलना होगा, जो कि हमारे पास नहीं है, तो कभी भी नहीं मिलेंगे।
Who takes the least number of attempts to reach the hundredth stair? उस हंड्रेड स्टेयर पे तो कोई नहीं पहुंच रहा, लॉजिक को समझना। इस हंड्रेड स्टेयर के नियर बाय पहुंचने में किसको सबसे कम चलना पड़ा? जैक तीन तीन के स्टेप में चल रहा है, लॉजिक को पकड़ना, और उसे 96 स्टेयर्स चलनी है, तो 96 को जब 3 से डिवाइड करोगे तो 32 आएगा, तो जय को 32 टाइम्स स्टेयर्स पर चलना पड़ा। जमील पाँच पाँच के कॉम्बिनेशन में और 95 तक गया है, तो जमील 95 को 5 से डिवाइड कर दो, ओनली 19 टाइम्स, 19 5 या 95। और जोनी सात सात के कॉम्बिनेशन में चल रहा है और 91 तक गया है, तो 91 को 7 से डिवाइड करो तो 13 7 या 91। तो जोनी को केवल 13 बार में ही वो 91 पे पहुंच गया, वो सबसे नज़दीक नहीं है, बात को समझना। लेकिन तीनों का मैक्सिमम रीचिंग पॉइंट तो यही है ना, तीनों इससे ऊपर तो जा नहीं सकते। जय 96 से ऊपर नहीं जा सकता, जमील 95 से ऊपर नहीं जा सकता, जोनी 91 से ऊपर नहीं जा सकता। और अपने मैक्सिमम एंड पॉइंट पर पहुंचने के लिए सबसे कम स्टेप्स किसने चलने, किसको चलने पड़े, तो जॉनी को सबसे कम चलना पड़ा 13 स्टेप्स। तो आपका आंसर ऑप्शन सी जॉनी हो जाएगा। Who meet the for the first time on a stair, pairs में बताना है अब आपने, पेयर्स में बताना है कि जय जमील, जमील जोनी, जमील जय में से कौन मिलता है। तो दोनों आ, इनका मतलब पेयर में इनका अपना वो देख लो एलसीएम, जय और जमील का देख लो, तो तीन और थ्री और फाइव का जो एलसीएम है आ, वो आएगा फिफ्टीन। सुनो मेरी बात, और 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 अपना फाइव और सेवन का एलसीएम देख लो, तो फाइव और सेवन का एलसीएम आएगा थर्टी फाइव, और थ्री और सेवन का देख लो, तीन और सात का एलसीएम आएगा ट्वेंटी वन। समझ रहे हो ना मेरी बात को? ये है, नाम भी तो एक से दे दिए ना इन्होंने, जय और जमील का, ये है जमील और जॉनी का, जे ए एम कर देना, जैम कर देना, और ये है जय और जॉनी का, ठीक है। अब देखो तीनों में सबसे कम एलसीएम क्या है, पंद्रह है। तीनों का सबसे लीस्ट एलसीएम क्या है अपना, फिफ्टीन है। तो जय और जमील सबसे पहले मिलेंगे फिफ्टीन नंबर पर, अपना फिफ्टीन टर्न्स के बाद, ठीक है। तो आप यहाँ पर लगा लीजिए जय और जमील आफ्टर फिफ्टीन टर्न्स, तो ए ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा फोर्थ का। Who meet for the second time on stair, तो सेकंड एलसीएम ट्वेंटी वन है, तो जय और Johnny, Jay and Johnny after twenty one terms. तो ये था आपका क्वेश्चन, थोड़ा सा अलग था, थोड़ा मुश्किल था, फिर भी कोई क्वेरी हो आपने मुझे ज़रूर बताना है, और अगर लेक्चर अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कर लिया कीजिए। नेक्स्ट केस स्टडी पर चलते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट केस स्टडी सिक्सटी सेवन, ये अपना आसान है थोड़ा।
Check the factors tree below and answer the questions. इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं, शायद आपको यहाँ फैक्टर्स विजिबल ना हो क्योंकि ब्लू कलर में है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है ये अपना। Find the value, the value of x. देखो मेरी बात सुनो, ये तो है यहाँ एक्स, ठीक है, ये है अपना यहाँ थ्री है बेटा, मैं साफ साफ लिख देती हूँ। ये है वन टू सेवन फाइव, ये थ्री है, ये फोर टू फाइव है, ये एट्टी फाइव है और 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 ये हमारा यहाँ पर फाइव है, ठीक है, ये हमारा यहाँ पर फाइव है। क्लियर, क्योंकि ब्लू कलर था ना। द वैल्यू ऑफ एक्स, अब एक्स क्या है, इन दो, एक्स के ये दो फैक्टर्स है। फैक्टर ट्री आप एट्थ क्लास से करते आ रहे हो, तो इन दोनों की प्रोडक्ट एक्स हो जाएगी। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो भाई, वन टू सेवन फाइव को थ्री से कर दो, तीन पंजे पंद्रह, तीन सात इक्कीस और एक बाईस, दो तीन दूनी छः और दो आठ और तीन और एकम तीन, अड़तीस सौ पच्चीस। तो B is the correct answer. Okay, अड़तीस सौ पच्चीस आ गई एक्स की वैल्यू। अब वाई की वैल्यू कहता है तो वाई कहाँ से आएगा, यहाँ ध्यान दो, फोर ट्वेंटी फाइव के दो फैक्टर्स है वाई और एट्टी फाइव। फोर ट्वेंटी फाइव को एट्टी फाइव से डिवाइड करोगे तो वाई आ जाएगा जो कि फाइव आएगा, देख लो अपना, इसको डिवाइड करोगे तो, तो ये आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा। और, और, और 85 के ये दो फैक्टर्स है, यहाँ 5 और यहाँ जेड है, तो सेवनटीन फाइव या एट्टी फाइव होता है, तो जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 17। अब ये पूछ रहा है x plus y plus z, तो एक्स कितना है three eight to five, Y कितना है फाइव और जेड कितना है सेवनटीन, सत्रह दो और एक तीन और चार, three eight four seven is the correct answer. तो ये आपका सिंपलेस्ट वन था। और अब चलते हैं अपने असर्शन रीजन पर। असर्शन रीजन आप सबको पता होगा, two statements will be given, आपको एक असर्शन होता है, एक रीजन होता है, दोनों की ट्रुथ और फॉल्स हमने चेक करना होता है। दोनों ट्रू हैं, फर्स्ट भी ट्रू है, सेकंड भी ट्रू है, and the second is correct explanation of first, तो हम ए चूज करते हैं। दोनों ट्रू हैं लेकिन सेकंड स्टेटमेंट फर्स्ट को डिफाइन नहीं करती है, उसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो बी चूज करते हैं। और फर्स्ट ट्रू है, सेकंड फॉल्स है, तो सी चूज करते हैं। फर्स्ट फॉल्स है, सेकंड ट्रू है, तो डी चूज करते हैं। तो हम अपना सिक्सटी एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। H C F and L C M of two natural numbers are twenty five and eight hundred fifteen respectively. बस इतना ही बोला है इसने, ठीक है। दो नेचुरल नंबर का एच सी एफ और एल सी एम पच्चीस और आठ सौ पंद्रह है। L C M of two natural numbers is always divisible by H C F, ये तो बिल्कुल सही कह रहा है कि एल सी एम एच सी एफ से डिवाइड होता है। अब इसको चेक करने के लिए हम एट हंड्रेड फिफ्टीन को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर लेते हैं। ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव और ग्यारह में से पाँच गए छः, और ये डिवाइड नहीं हो रहा तो ये फॉल्स है। देखो ना तो आपको नंबर्स पता, लेकिन H C F L C M दे रखा है, तो आप कैसे चेक करोगे कि एल सी एम को एच सी एफ से डिवाइड करके देख लो। अगर फुल्ली डिविजिबल है तो ये H C F L C M हो सकते हैं, लेकिन यहाँ जो एल सी एम है वो एच सी एफ से भाग नहीं हो रहा, डिविजिबल नहीं है, तो ये एच सी एफ और एल सी एम तो हो नहीं सकते, तो ये तो फॉल्स है और ये ट्रू है, तो ऑप्शन डी, तो इसका सिक्सटी एट्थ का जो आंसर आएगा वो ऑप्शन डी आ जाएगा। क्लियर। सिक्सटी नाइन्थ पे आ जाओ, ट्वेंटी टू थर्टी फोर और फोर्टी सेवन का एच सी एफ वन है, H C F of two co primes is always one, तो ये तो आपका ट्रू है, लेकिन इनको अगर हम चेक करें तो पहले हम एच सी एफ के लिए चेक करते हैं भैया कि टू थर्टी फोर के फैक्टर्स क्या हो सकते हैं। तो टू थर्टी फोर के करो भाई प्राइम फैक्टर्स, टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, और तेरह निम्मे एक सौ सत्रह होता है, तो सात, हाँ, थ्री पे डिवाइड हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन और थर्टीन। सुन लो मेरी बात ध्यान से, टू थर्टी फोर के फैक्टर्स हो गए टू थ्री थ्री और थर्टीन, और फोर्टी सेवन प्राइम नंबर है, तो दोनों को प्राइम हो गए, दोनों का एच सी एफ वन हो गया, तो ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है, और ये रिजल्ट इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है, तो सिक्सटी नाइन्थ का ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। सेवेंटियथ पे चलते हैं, आ, एक बार इसको मैं थोड़ा साफ कर दूं। रूट इलेवन, सेवेंटी, सेवेंटियथ देखें, root eleven is an irrational number, true है। P is a prime number then root P is an irrational number, ये भी ट्रू है। प्राइम नंबर का अंडर रूट ऑलवेज इरेशनल होता है, रूट इलेवन प्राइम है, इलेवन का अंडर रूट भी इरेशनल होगा, और ये इसकी करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है, तो सेवेंटियथ का आंसर भी ए आ जाएगा। सेवेंटी फर्स्ट पे आ जाओ अब आप कि H C F of two consecutive natural numbers is one, क्योंकि दो consecutive natural number always co prime होते हैं, and H C F of two co primes is one, ये भी ट्रू है, दोनों ट्रू हैं, और फर्स्ट सेकंड वाला फर्स्ट की करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है, तो इसका आंसर ए आ जाएगा। अब आ जाओ सेवेंटी टू पे, for any positive integer n, n cube minus n is divisible by six, बिल्कुल सही है ये, क्योंकि आप देखो कि जो अपना एन क्यूब माइनस एन होता है, इसमें से मैं एन कॉमन ले लूँ तो ये बन गया एन स्क्वेयर माइनस वन, मैं इसको लिख सकती हूँ n square minus one square, इसके मैं फैक्टर्स कर लूँ तो एन माइनस वन और एन प्लस वन। अब आप इसको लिख सकते हो एन माइनस वन आगे, फिर एन और एन प्लस वन, ये तीन कंसेक्यूटिव इंटीजर्स हैं और तीन कंसेक्यूटिव इंटीजर्स की प्रोडक्ट ऑलवेज सिक्स से डिविजिबल होती है। नेक्स्ट पेज पर देखते हैं कि क्या दे रखा है आपको इसका। तो ये आपको दे रखा है कि product of three consecutive natural numbers is always multiple of six, ये भी ट्रू है, वो भी ट्रू है, और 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 जो रीजन है वो हमारे उस रिजल्ट को करेक्टली डिफाइन कर रहा है, तो इसका आंसर भी ए आ जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री पर। If H C F of A comma B is four, product of A B is ninety six into hundred four, then L C M is this. N C E R T का क्वेश्चन है ये। हम सबको आ, पता है कि दो नंबर्स का LCM into HCF is equal to their product. तो अगर हमें एलसीएम निकालना है तो हम प्रोडक्ट को एचसीएफ से डिवाइड कर देते हैं। प्रोडक्ट है 96 इंटू फोर हंड्रेड फोर और, और एचसीएफ है 4, तो ये हो गया 101 और इसको कट करोगे तो 96 96, तो ये बिल्कुल ट्रू है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। LCM of two numbers A and B is equal to HCF into A B, ये बिल्कुल फॉल्स है क्योंकि एलसीएम होता है नंबर्स की प्रोडक्ट को एचसीएफ से डिवाइड करना, तो ये ट्रू है और ये फॉल्स है। अगर आपका ए ट्रू है, देख लीजिए, अगर आपका ए ट्रू है और ये फॉल्स है तो हमारा सी ऑप्शन करेक्ट होता है, तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन सी आ जाएगा। 74 पे आ जाओ बच्चे। क्वेश्चन नंबर 74 क्या कहता है, 997 is the largest 3 digit prime number. ये बिल्कुल ट्रू है क्योंकि उससे बड़ा क्या होता है 998 जो कि इवन है, उससे बड़ा होता है 999 जो कि 3 से डिवाइड हो जाता है, तो ये दोनों तो प्राइम है नहीं, यही सबसे लार्जेस्ट प्राइम नंबर है। और ये क्या कहता है, a positive number n is a prime number if no positive integer less than और equal to root n divides n. क्या कहता है ये कि जिस न, जिस नंबर को हम प्राइम प्रूव करना चाह रहे हैं उस नंबर का अंडर रूट से छोटा, सुन लो ध्यान से, no positive integer less than और इक्वल टू रूट एन, ठीक है, ये जो नंबर है इसके स्क्वायर रूट के इक्वल, यानी इसका स्क्वायर रूट या इससे छोटा कोई भी नंबर अगर n को डिवाइड नहीं करता है तो वो प्राइम नंबर होता है। तो आप देख सकते हो 997 का रूट हम निकाल नहीं पाएंगे, डेसिमल में चला जाएगा, तो वो तो 997 को डिवाइड नहीं करेगा, और इससे छोटे जितने भी नंबर्स हैं उनके अंडर रूट भी 997 को डिवाइड नहीं करेंगे, तो ये भी ट्रू है। तो ये रीजन जो है वो, अ, असर्शन की करेक्ट एक्सप्लेनेशन कर रहा है, तो this one is the correct option. और अब जल्दी से अपना, अ, लास्ट हम असर्शन रीजन क्वेश्चन देखते हैं, चैप्टर 1 का लास्ट एमसीक्यू हम यहाँ देखते हैं। Root two plus root three is an irrational number, बिल्कुल ट्रू है क्योंकि ये भी इरेशनल है, ये भी, और दो इरेशनल्स का सम इरेशनल होता है। If P and Q are prime positive integers, अगर पी और क्यू प्राइम हैं, पॉजिटिव हैं, तो उनके स्क्वायर रूट्स का सम भी इरेशनल होता है, ये भी ट्रू है। And reason is correctly explain, explain, explaining the, uh, assertion, तो हमारा जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो ऑप्शन ए आ जाएगा। तो ये आपका इसमें कुछ, अ, आपका Complete Solution था, ये आपके आंसर है जिसमें कुछ रॉन्ग हैं, तो जो मैंने आपको बताया उनके अकॉर्डिंग आप इनको ठीक कर लीजिएगा। मैंने ये भी बोला था कि इस बुक की पीडीएफ मैं आपको telegram में शेयर कर दूंगी, तो आप telegram पर मुझे कांटेक्ट करें, ग्रुप ज्वाइन करें और मुझे कांटेक्ट करें, मैं वहाँ पर ग्रुप में आपके लिए पीडीएफ अपलोड कर दूंगी। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना, और लेक्चर पसंद आए तो share with your maximum friends and don't forget to subscribe my channel. Thank you.